Hello everyone, welcome in CGC online classes. B.Ed First Semester के Technological Perspectives Of Education में Unit 3 का ये Lecture नंबर 3 है आपका, और जिसका टॉपिक है आज का आपका Simulated Teaching Concept and Process। जैसा कि हम लोग अपने प्रीवियस लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर चुके थे माइक्रो टीचिंग के Concept and Process के बारे में, उसी तरीके से एज इट इज़ आज हम लोग दूसरे टीचिंग के बारे में, मेथड्स के बारे में हम लोग उसके डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम अपने टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए किस तरीके से कौन-कौन से हम प्रैक्टिस टीचिंग के दौरान हम प्रोसीजर के थ्रू अपने टीचिंग को निखारते हैं। उसके बिहाफ पर यहाँ पे आपको Simulated Teaching के बारे में आपको पढ़ना है, और ये दोनों का इतना इम्पोर्टेंट रोल है आपके प्रैक्टिस टीचिंग के दौरान कि इसके थ्रू ही हम अपने एक्चुअल टीचिंग में जिस तरीके से हमें यूटिलाइजेशन करना होता है उसी तरीके से एज इट इज़ एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में वो सभी स्किल्स पर, पर हम इस पर काम करते हैं जो हम एक्चुअल क्लासरूम में टीचिंग के दौरान हम करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस Simulated Teaching के। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पार्ट से कि what is the meaning and definition of simulation. तो जो सिमुलेशन का आपका जो एक्चुअल मीनिंग है आपका, एक, एक तरीके से आपका नेचुरल जो एनवायरनमेंट में जब हम एक बात करते हैं कि उसी तरीके से एज इट इज़ कॉपी करना, तो जो ये मेथड है आपका जिसका डेवलपमेंट है वो कोलंबिया यूनिवर्सिटी के क्रुकशैंक ने इसे सबसे पहले किया था, और इस मेथड को हम दूसरे नेम से Simulated Social Skill, Skill Training के नाम से जानते हैं। जो आपका Simulated Teaching है, एज इट इज़ एक वर्ड में इसको समझें तो एक तरीके से वो टीचिंग एनवायरनमेंट में जो एज एक प्यूपिल टीचर या फिर अदर वर्ड्स में बोले तो एक आइडियल टीचर जिस तरीके से परफॉर्म करता है, एज इट इज़ उसी तरीके से हम एक आर्टिफिशियल टीचिंग में उस टीचर की तरह ही एक रोल, एक भूमिका निर्वाह करना है, इसे ही हम एक Simulated Teaching कहते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं कि आर्टिफिशियल टीचिंग, तो उस तरीके से हमें कॉपी करना, कॉपी करने का आने का सेंस ये है कि जिस तरीके से हम एक्चुअल टीचिंग में जिन जिन हम स्किल्स पर काम करते हैं, चाहे वो इंट्रोडक्टरी स्किल से लेकर के अपने टीचिंग के दौरान जो भी आपके प्रेजेंटेशन के दौरान जो हमारी स्किल्स है, तो इस पूरे आपका इस टीचिंग प्रोसीजर का जो मोटिव है, उद्देश्य है, इसमें पर्पज़ यही है कि उस ट्रेनिंग के दौरान जो भी हमारे स्किल्स है उन स्किल्स में हमें क्या करनी है, मास्टरी करनी है। तो जो ये टीचर ट्रेनिंग में प्यूपिल टीचर को हमें इस तरीके से हमें तैयार करना है कि हमें क्लासरूम सिचुएशन के दौरान जो भी हमें टीचिंग के दौरान हमें जो प्रॉब्लम्स हम फेस करते हैं, उस प्रॉब्लम्स को हम पहले से भलीभांति रूप से हम जान सकें। जैसे हम कोई भी टास्क करने से पहले उस टास्क में आने वाली प्रॉब्लम्स को जो एक तरीके से पहले से जब हम एज्यूम कर लेते हैं, तो एटवंस जब हम उस प्रॉब्लम्स को या टास्क को कर रहे होते हैं तो हमें ये पता रहता है कि हमें इस प्रॉब्लम को कैसे हमें दूर करना है। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखने की आवश्यकता है कि किस तरीके से हमें स्किल्स को हमें जनरलाइज करना है और उसको सीखते हुए हमें उन पर मास्टरी करना है। तो यहीं पर आपकी डिफिनीशन जो लिखी गई है स्टोन के अकॉर्डिंग कि जो आर्टी सॉरी जो आपका Simulated Teaching है वो एक आपका एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में जो आपके लिमिटेड स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पे जो आपके स्टूडेंट्स हैं वो आपके पार्टिसिपेंट ही हैं, आपके क्लासमेट ही हैं, तो उन सभी को एक साथ मिला करके एक ही रूम में आपस में हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं और उन सभी स्किल्स पर अलग-अलग तरीके से हम इस पर काम करते हुए चलते हैं। जैसा कि हमने बताया कि यहाँ पर पर्टिकुलर किसी एक स्किल्स पर काम नहीं करना है, वो एक पूरे आइडियल टीचिंग में जो 35 टू 40 मिनट्स का जो हमारा आइडियल टीचिंग होता है, उस दौरान जितने भी हमारे स्किल्स पर हम काम करते हैं, चाहे वो इंट्रोडक्टरी से लेकर ब्लैक बोर्ड स्किल्स हो, चाहे डिमॉन्स्ट्रेशन हो, इलस्ट्रेशन हो, तो उन सभी स्किल्स पर हमें काम करते दौरान अलग-अलग यहाँ पे रोल एक्ट करते हुए यहाँ पे प्यूपिल टीचर काम करता है। और जो भी उनके पार्टिसिपेंट हैं, जो उसके क्लास के सहपाठी हैं, वो इनका भरपूर तरीके से उनका साथ देते हैं कि एटवंस उनका यदि फीडबैक मिलता रहता है तो इस तरीके से फीडबैक से यहाँ पर जो प्यूपिल टीचर है वो अपने आप को जनरलाइज कर सकता है या सेल्फ इवेल्युएट भी कर सकता है। तो ये रहा आपका एक छोटा सा आपका कॉन्सेप्ट। अब यदि एक्चुअल में आपकी डिफिनीशंस आपने इसके बारे में जाना कि क्या इसकी डिफिनीशन है। अब हम बात करते हैं कि इसकी हम डिफिनीशंस के बारे में बात करें तो पहला एक डिफिनीशन आपके सामने है विंग के अकॉर्डिंग कि एक कृत्रिम या आपका अनुरूपित स्थितियों का निर्माण उस समय किया जाता है जब छात्राध्यापकों को विशिष्ट अनुरूपित सामग्रियों का सामना कर उन्हें वांछित अनुक्रिया करनी पड़ती है। या फिर दूसरी डिफिनीशन आपके सामने लिख रही है ट्रैंसी और अनविन के अकॉर्डिंग कि जो अनुरूपण है किसी एक परिस्थिति या वातावरण का किसी अनुरूपण द्वारा प्रतिनिधित्व करता है या यह प्रतिनिधित्व वास्तविक परिस्थितियों की तुलना में कम जटिल तथा कम समय लेने वाला होता है। अब इस दोनों डिफिनीशंस के अकॉर्डिंग हम इसके मतलब को समझते हैं कि इन दोनों महोदय जी के द्वारा इस डिफिनीशंस का क्या आपका एडवांस मीनिंग है। तो आपके कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट के अंतर्गत जो भी प्यूपिल टीचर को अपने इंस्ट्रक्शनल मटेरियल के साथ साथ जो डिज़ायर्ड बिहेवियर पे जब हम काम करते हैं तो यहाँ की तुलना में वो बता रहे हैं कि यहाँ पे कम आपको समय लेने वाला होता है और उस एक्चुअल सिचुएशन में, एक्चुअल टीचिंग में जब वहाँ पे हमें, जब हम कोई भी प्रिपरेशन करके नहीं गए रहे होते हैं तो वहाँ पे कहीं ना कहीं हमको प्रॉब्लम्स फेस करने को मिलता है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इसके पहले ही यदि हम उसकी तुलना में बात करें तो यहाँ पर आपको कम जटिल होता है, कम कठिन होता है और कम समय में हम अपने अलग-अलग उस स्किल्स पर हम काम करके अपने टीचिंग को बेहतर तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये एक्ट की बात कर रहा है कि उस प्रॉब्लम्स सॉल्यूशन के लिए हमें बेहतर तरीके से यहाँ पे उनके पे काम करना है। अब हम लोग बात करते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स पे कि, कि Simulated Teaching की डिफरेंट टाइप्स की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो सबसे पहला हमने यहाँ पे पहले ही बताया है आपको कि यहाँ पर स्टूडेंट्स एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में अपना एक नेचुरल रिस्पॉन्स देते हैं, उस टास्क पर काम करते हैं। तो सबसे पहली बात है इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स। दूसरी इसकी विशेषताएं की बात करें तो यहाँ पर उस एनवायरनमेंट के अंतर्गत एक वर्ड है आपका प्रैक्टिस, क्योंकि यहाँ पे स्किल्स पर ही काम करना है हमें, वो एक्चुअल टीचिंग के दौरान आने वाली फेस जो हमें प्रॉब्लम्स को फेस करना है, क्लासरूम सिचुएशन के रिगार्डिंग जो हमें टीचिंग करनी है, उसके लिए जितने भी अपॉर्चुनिटीज़ हमें देखने को होते हैं क्लास में, उसके लिए यहाँ पे पहले से हमें यहाँ पे प्री प्लान करके हमें प्रिपेयर करना होता है। तो ये बेहतर प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड कराता है। दूसरी अच्छी बात इसमें यह है कि स्टूडेंट्स आपके पार्टिसिपेंट ही हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट भी करते हैं और हमको एटवंस यहाँ पे फीडबैक भी मिल जाता है। तो उस तरीके से आपके यहाँ पे ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है कि जिसमें जो भी लर्नर आपके हैं वो पार्टिसिपेंट ही हैं, आपके क्लासमेट ही हैं, दोनों लोग मिल करके आपस में यहाँ पे एक कंट्रोल एनवायरनमेंट में सीख रहे होते हैं। तो टीचिंग के दौरान दोनों लोगों का उतना ही पार्टिसिपेशन होता है और एक इंटरेस्ट बना रहता है, एक इंटरेक्शन बना रहता है, जो भी आप इस मोटिव के अकॉर्डिंग हम सीख रहे होते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि उस एक्चुअल एक्चुअल सराउंडिंग्स जिसे आप बोलते हैं, वास्तविक परिस्थितियों में जा कर के हम पर्टिकुलर उस प्रॉब्लम फेस जो हम करते हैं, उस समस्याओं का समाधान करने का प्रयास इसके द्वारा बेहतर तरीके से हम कर सकते हैं और सीख भी सकते हैं। और हम बात भी कर रहे हैं कि यहाँ पे स्किल्स की बात हो रही है, अलग-अलग कौशलों की बात हो रही है। तो इसके थ्रू हम जब माइक्रो टीचिंग पर काम कर चुके हैं, हमने सारी माइक्रो टीचिंग के अलग-अलग स्किल्स पर हमने विद इन टाइम पीरियड हमने काम किया हुआ है। तो देन अब हम Simulated Teaching की बात करते हैं तो वो माइक्रो टीचिंग के दौरान जो फाइव टू टेन मिनट्स का हम एक एक स्किल्स पर का जो हम lesson plan, micro lesson plan बनाते हैं, उन सभी का एक कंबाइंड फॉर्म करके एक सिमुलेटेड प्लान बनाते हैं, जिसे हम आइडियल लेसन प्लान भी बोल सकते हैं। तो इसके माध्यम से हम अपने टीचिंग ट्रेनिंग के दौरान अपने स्किल्स पर हम क्या कर सकते हैं, मास्टरी कर सकते हैं। तो ये आपके जब हम मास्टरी करने के दौरान धीरे-धीरे उस पर काम कर रहे होते हैं तो हमें एक तरीके से अपने कंटेंट को प्रेजेंटेशन के थ्रू और उसको सीक्वेंस वाइज करने में हमें यहाँ पे एक वो बेहतर तरीके से हमारा एक प्रस्तुत करने की जो योग्यता है वो हमारा डेवलपमेंट होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलपमेंट होता है कि किस तरीके से हम अपने कंटेंट को और बेहतर तरीके से टीएलएम के थ्रू या प्रेजेंटेशन अलग-अलग तरीके के टीचिंग मेथड्स हैं उसके थ्रू हम प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। तो यहाँ पे टीचर अपने क्वालिटी को, टीचिंग क्वालिटी को और बेहतर तरीके से बना सकता है। अब बात करते हैं कि Simulated Teaching के कौन से एलिमेंट्स होते हैं जिस पर इस पूरे टीचिंग के दौरान पूरा काम किया जाता है। तो क्रुकशैंक के अकॉर्डिंग जो Simulated Teaching है उसके तीन मेजर एलिमेंट्स होते हैं। तो सबसे पहला जो एलिमेंट्स है वो diagnostic element, second remedial element and the third is evaluation element. नाम से ही आपको पता चल रहा है कि डायग्नोस्टिक एलिमेंट है। तो जो टीचर का यहाँ पे रोल है वो सबसे पहला रोल हमें यही है कि वो स्टूडेंट्स की जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो उसकी कमजोरियाँ हैं, उन, उनको पहले दूर करने का प्रयास करता है। तो जैसे कि एक डॉक्टर अपने पेशेंट के जो भी उसके डिजीज़ के हैं उसको आइडेंटिफाई करके उस, उसके रोगों का निदान करता है, तो उसी तरीके से टीचर भी अपने स्टूडेंट्स में उसके एक बेहतर फ्यूचर रेफरेंस के लिए, एक प्लेटफॉर्म के लिए, वो कैरियर गाइडेंस के लिए पूरी तरीके से प्रयास करता है। तो ये पहला एलिमेंट है। एंड द सेकेंड जो एलिमेंट है रेमेडियल एलिमेंट, इसमें टीचर क्या करता है कि वो स्टूडेंट्स की पूरी कमजोरियों, कठिनाइयों और जो भी उसके अंदर जो ड्रॉबैक्स हैं उनको निदान करके और उनके कौशलों पर, कौशलों के आधार पर वो छात्रों का उपचार करने का प्रयास करता है, जिससे छात्रों के व्यवहार में एक बेहतर तरीके से जो हम डिज़ायर्ड बिहेवियर चाहते हैं कि इस टॉपिक को, इस कंटेंट को पढ़ाने के बाद वो स्टूडेंट्स में वो परिवर्तन देखने को मिले, तो यहाँ पर टीचर हमेशा एक तरीके से प्रयत्नशील रहता है। एंड द लास्ट जो हमारा एलिमेंट है इवेल्युएशन एलिमेंट, नाम से ही आपको क्लियर हो रहा है कि यहाँ पर उस पूरे टास्क के अकॉर्डिंग जो भी टीचर जो क्रियाकलाप करता है वो सभी मूल्यांकन की प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। जिसे मूल्यांकन से मतलब कि यहाँ पे ये ज्ञान होता है कि शिक्षण के पूर्व जो निर्धारित उद्देश्य हैं वो कितने हैं, कौन-कौन से हैं और लगभग किस सीमा तक वो हमारे प्राप्त हुए हैं। यदि टीचर उससे सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो वो पुनः उन सभी एलिमेंट्स पर फिर से वो काम करते हैं, चाहे वो डायग्नोस्टिक हो, चाहे वो रेमेडियल हो और वो इवेल्युएशन हो। तो ये टास्क बेस्ड होता है और इस टास्क बेस्ड पर ही टीचर अपने आप को इवेल्युएट करते रहते हैं कि जो भी हमने पहले से ऑब्जेक्टिव्स डिटरमाइन किए थे, निर्धारित किए थे, उसमें हमारे कहाँ तक हमारे अचीवमेंट हो चुकी है। अब हम बात करते हैं प्रोसेस। हमने कॉन्सेप्ट जान लिया, एलिमेंट्स जान लिया, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स जान ली, तो कॉन्सेप्ट का हमारा पूरी चीज़ें हमने क्लियर कर लिया है। आपके सिलेबस में कॉन्सेप्ट एंड प्रोसेस है, तो प्रोसेस ऑफ Simulated Teaching में आपको ये ध्यान रखना है कि किस तरीके से हम Simulated Teaching को हम कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा स्टार्टिंग पोर्शन होता है, पहले कंटेंट। तो सबसे पहले टीचर, जो प्यूपिल टीचर है, वो अपने कंटेंट के अकॉर्डिंग अपने एक ग्रुप, एक स्मॉल ग्रुप में पहले क्या करता है, डिवाइड करता है।
और ये ये पहले से ये निश्चित कर लिया जाता है कि जो भी उसमें प्यूपिल टीचर है, मतलब जो उनके पार्टिसिपेंट हैं, वो पहले से, ऐसा नहीं है कि जो पढ़ा रहा है सिर्फ वही, उनके साथ के जो पार्टिसिपेंट हैं वो भी वो भी क्या कर चुके हों, माइक्रो टीचिंग हो। तो ये फेज है आपका, आपको एक्चुअल टीचिंग में जाने से पहले हमें माइक्रो टीचिंग पर काम करना है, उसके बाद हमें Simulated Teaching पर काम करना है। कोविड नाइन्टीन के अकॉर्डिंग आपको पहले पता है कि अब हम उस पर काम नहीं कर पा रहे हैं, आ, किसी स्कूल में जा कर के हम अपनी एक्चुअल टीचिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो बीएड थर्ड सेमेस्टर में ही आप लोगों को Simulated Teaching पर काम करना है। तो सेकेंड सेमेस्टर में माइक्रो टीचिंग पर काम करना है, मैंने आपको पहले ही बताया है। तो यहाँ पे प्रोसेस में यही बताया जा रहा है कि इसको स्टार्ट करने से पहले हमें माइक्रो टीचिंग पर काम करना होता है। उसके बाद जो टीचिंग के दौरान जो भी कौशल हैं, स्किल्स हैं, तो वो पहले से वो जानते रहें, उसके बारे में अवेयर रहें, तभी तो वो रिस्पॉन्स कर पाएंगे, वो जानेंगे कि कहाँ गलतियाँ हो रही हैं। अब बात करते हैं कि जैसे हमने ग्रुप पे डिवाइड किया है, तो ये बात हमें पता होनी चाहिए कि एक समूह में कम से कम पाँच से आठ तक के आपके प्यूपिल टीचर हों, और उस प्यूपिल टीचर को अपने सब्जेक्ट की जो लेसन प्लान है वो उन सभी लोगों को सिखाना होता है। तो जो लेसन प्लान है उसका डेवलपमेंट करने के बाद जो टीचर है उनका क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं। और जो ऑब्जर्वेशन के दौरान जो भी उनके द्वारा जो गलत की गई रिस्पॉन्स हैं, जो टीचिंग के दौरान उनसे गलतियां हुई हैं, तो उसके बाद जो प्यूपिल टीचर है उस लेसन प्लान को फिर से तैयार करता है। और ये लेसन प्लान तैयार होने के बाद जो प्रत्येक पार्टिसिपेंट हैं, प्रत्येक छात्राध्यापक है, वो क्रमबद्ध रूप से अलग-अलग लोग Simulated Teaching करते हैं। तो मतलब कहने का सेंस ये है कि आपके पार्टिसिपेंट ही आपको जज करते हैं कि कहाँ आपसे गलतियाँ हुई हैं। तो बारी-बारी से लोग आपस में ही एक दूसरे का इवेल्युएट करते रहते हैं और टीचर द्वारा यहाँ पे वो ऑब्जर्वेशन के समय उन्हें फीडबैक दिया जाता है कि कहाँ पर आपने गलती किया है। यदि उनके ठीक कार्य किए गए हैं, राइट रिस्पॉन्सेस अच्छे हैं, तो वहाँ पे उनकी तरफ से अप्रिसिएट भी किया जाता है। तो, तो जो प्यूपिल टीचर है अपनी उस कमियों को सुधारने का अभ्यास करते हैं और आपस में डिस्कशन कर अपने टीचिंग को सुधारने का प्रयास करते हैं। टीचर का रोल यहाँ पर ऑब्जर्वेशन का रहता है। तो जो Simulated Teaching है आपका, ये क्रम तब तक आपका जारी रहता है जब तक कि टीचर अपने टीचिंग के दौरान अपनी सारी गलतियों को जो अपने टीचिंग के दौरान उसने किए हैं, जब तक वो दूर नहीं कर लेता है तब तक ये प्रोसेस चलता रहता है। क्योंकि ये प्रैक्टिस टीचिंग है तो हमें पता है कि हमसे कहाँ गलतियाँ हुई हैं, तो एक बार इसको रीटीचिंग भी आप करके अपने गलतियों को दूर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अपने टीचिंग के दौरान हमें कौन-कौन से टीचिंग को हम कैसे इफ़ेक्टिव बना सकते हैं, तो बेहतर तरीके का आपका टीएलएम आपका हेल्प करता है। तो यहाँ पे अपने Simulated Teaching के दौरान एज ए प्यूपिल टीचर अपने टीएलएम पर, पर भी आपको काम करना चाहिए। इसलिए हम प्रोसेस के थ्रू ये भी हम जानने का प्रयास करते हैं कि हम किस तरीके से कौन सा हम टीएलएम यूज करें, कि कौन सा टेक्नोलॉजी के थ्रू हम बच्चों को पढ़ाएँ जिसके द्वारा हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इफेक्टिव बना सकें। तो ये भी अपने प्रोसेस के थ्रू यहाँ पे जो सिलेक्शन है ये भी आपका प्रोसेस के अंतर्गत आता है। तो ये आपका पूरा रहा प्रोसेस। इसको आप क्रम सीक्वेंस वाइज आप इसको बना करके आप अपने कॉपी में नोट करेंगे। कंप्लीट होने के बाद मैं आपको एक होमवर्क में आपको लॉन्ग क्वेश्चन फ्रेमिंग में दूंगा, आप लोग उसको कंप्लीट करके आप मुझे सेंड करेंगे। नेक्स्ट हमारा मेथड्स है कि जो Simulated Teaching है वो कितने टाइप्स के मेथड्स में हम इसको करते हैं। तो ढेर सारे मेथड्स हैं, लेकिन आपको सिर्फ एजुकेशन के फील्ड में ही आपको इसको पर्सपेक्टिव में समझना है। तो सबसे पहला जो, अ, Simulated Teaching का मेथड है वो केस स्टडी मेथड है, जिसके बारे में हम एक, अ, जो मेथड्स है उस पर्टिकुलर स्टूडेंट्स के बैकग्राउंड से लेकर के कि वो स्टूडेंट कहाँ रहता है, उसके बैकग्राउंड फैमिली में कैसे, फैमिली एनवायरनमेंट कैसा है, तो उसके बारे में हम पहले एक, आप बोल सकते हैं उसको कि पोर्टफोलियो के बेस में आप उसको एक बना करके रखते हैं और उसके द्वारा फिर जो की जाने वाली क्लासरूम में जो उसकी रोल है उसके बारे में पूछा जाता है कि वह कौन सी क्लास का किस विषय का या किस टॉपिक पर टीचर की भूमिका कर सर रहा है या कर रहा है। तो उस टॉपिक के रेफरेंस में उस भूमिका के बारे में जो भी उसे निर्देश दिया जाता है उसके बाद उसके थ्रू उस पर स्टडी करते हैं कि स्टूडेंट्स में क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट है वो रोल प्लेइंग है। यहाँ पे स्टूडेंट्स या पर्सन की किसी उसके लाइफ स्टाइल के बारे में जानकारी लेने के बाद उसके द्वारा निभाई जाने वाली भूमिका के बारे में देखा जाता है कि वह एक, आ, शिक्षक के अतिरिक्त और किन किन क्षेत्रों में वो अपना कैरियर बना सकते हैं। तो role playing is a best way method और इसी में आप Simulated Teaching के दौरान इसको आप कंप्लीट करते हैं।
एक आपका मेथड है इन बास्केट मेथड, टोकरी के अंदर से। सेंस आपका यहाँ पे ये है कि हम उनको एटवंस कोई एक इंस्ट्रक्शन दे करके उसके अकॉर्डिंग उनको व्यवहार करने के लिए कहें तो ये एक बहुत ही फ्लेक्सिबल मेथड है। तो हम एटवंस जब हम उस पर काम करने के लिए कहते हैं तो वो वहाँ पे उस के अकॉर्डिंग जो भी उन्हें इंफॉर्मेशन दी जाती है उसके अकॉर्डिंग वो पार्टिसिपेट करके वो अपने टास्क को कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे एनालिटिकल मेथड, जिसे आप बोलते हैं विश्लेषण विधि। विश्लेषण विधि के अंतर्गत जो टीचर और स्टूडेंट के बीच जो इंटरेक्शन है उसका पूरा एनालिसिस किया जाता है इसमें, और टीचर के जो भी एक्टिविटीज़ हैं उस पूरे एक्टिविटीज़ को क्लासरूम के दौरान पहले सबसे पहले ध्यानपूर्वक हम देखते हैं, करते हैं, उसको समझते हैं और उनका पूरा विश्लेषण करने के बाद एक कंक्लूजन निकालते हैं। जब हमने कंक्लूजन निकाला तो उसके बाद हम ये बात उनको डिक्टेट कर सकते हैं कि वह स्टूडेंट के व्यवहार परिवर्तन हेतु एक अप्रोप्रिएट हम उनको निर्देश दे सकते हैं। तो यहाँ पे टीचर और स्टूडेंट्स के बीच की होने वाली जो इंटरेक्शन है उनका पूरे तरीके से विश्लेषण किया जाता है। एंड द लास्ट मेथड जो है वो सोशियो ड्रामा मेथड है। इसमें जो भी हमारे सोसाइटी में जो सराउंडिंग्स, जो भी चीज़ें, इंसिडेंट, जो घटनाएँ घटित हो रही हैं या सोशल इंसिडेंट, जो सामाजिक घटनाएँ घटित हो रही हैं, उसके अकॉर्डिंग कोई हम एक्ट जो पात्रों का अनुभव अभिनय करने के लिए इसके अंतर्गत किया जाता है, जिसके द्वारा शिक्षक इसके माध्यम से स्टूडेंट को उस परिस्थिति या उस घटना का पर्टिकुलर उस एक्ट के माध्यम से उन्हें लर्निंग को हम मोटिवेट करते हैं, जिसके द्वारा वो अपने एक्सपीरियंसेस के थ्रू हम अपने लर्निंग को वो क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, और जिसके द्वारा स्टूडेंट्स में एक कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, वो सोचते हैं उसके बारे में और उस इंसिडेंट को वो महसूस कर पाते हैं कि पर्टिकुलर उस परिस्थिति में ऐसा क्या हुआ होगा। तो ये आपका Simulated Teaching का आपके मेथड्स हैं। ये ढेर सारे मेथड्स के थ्रू हम अपने टीचिंग को बेहतर तरीके से और सिखा सकते हैं। इसका सिर्फ एक ही मोटिव है कि जब हम क्लासरूम में जा रहे होते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि कि उस क्लासरूम सिचुएशन के रिगार्डिंग कौन सी हमें स्ट्रेटजी या प्लान को चेंज करना पड़ेगा, या हो सकता है कि वो प्लान ऐसे ही हमारा कंप्लीट हो जाए, ये हम नहीं जान रहे होते हैं। तो इसके लिए हमें कहीं ना कहीं एक प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है कि यदि हम इस प्लान को पढ़ा रहे हैं और प्लान को पढ़ाते हुए कहीं हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिला तो हम इसको कैसे सुधार कर सकते हैं।
तो जैसे कि एक पायलट है तो वो अपने जैसे अपने विमान को उड़ा रहा है तो उनको भी एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में उड़ाते समय हमें क्या करना है, कैसे करना है, इन चीज़ों के बारे में भी वो सीखता है। तो इसी तरीके से इस मेथड के थ्रू भी हम अपने एक्चुअल टीचिंग के दौरान जो हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, वो इसमें सुधार करके हम अपने टीचिंग को और बेहतर तरीके से बना सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को सुनने के बाद अब हम बात करते हैं इसकी एडवांटेज की, कि या इसके फ़ायदे क्या है। तो हमने इसके बारे में अभी डिस्कस कर लिया कि हम क्लासरूम सिचुएशन के बारे में पहले से जान जाते हैं कि इन द फ्यूचर रेफरेंस वहाँ पे क्या करना होगा और हमें कैसे सिचुएशन में कैसा हमें व्यवहार, हमें कैसे बिहेवियर प्रेजेंट करने हैं स्टूडेंट के सामने, क्लासरूम में कब हमें साइलेंट रहना है, कैसे हमें स्टूडेंट्स को हमें कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे। और सर रही बात कि हम पूरे टास्क को जब हम इस प्रॉब्लम आइडियल टीचिंग को हम कर रहे होते हैं तो इसको कहीं ना कहीं एक हम एक ऑडियो रिकॉर्डिंग या वीडियो रिकॉर्डिंग करके हम इसको रख लेते हैं और इस रिकॉर्डिंग को जब हम दोबारा देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि हमने गलतियाँ कहाँ कहाँ की हैं। तो इसके माध्यम से हम उन कमियों को हम दूर कर सकते हैं। और रही बात यहाँ पे जो प्यूपिल टीचर है वो छोटे-छोटे कालांश में टीचर टीचिंग कर रहा होता है, इसलिए उनको एटवंस उनको फीडबैक भी मिलता रहता है, जिससे स्टूडेंट्स में वो एक्टिवनेस बनी रहती है और उन आपकी बातों को सुन रहे होते हैं। ठीक है, और बाकी चीज़ें मैंने पहले ही आपको पहले बता रखी है कि आप अपने स्किल्स पे मास्टरी कर सकते हैं, उनका कॉन्फिडेंस डेवलपमेंट होता है, ये आपको हेल्प करता है प्रॉब्लम सॉल्विंग करने में भी, एज अ सोसाइटी के सराउंडिंग्स प्रॉब्लम्स के फेस के रिगार्डिंग अपने टीचिंग मेथड्स में आप चेंजेस भी कर सकते हैं। जो टीचिंग के जो आपके थ्योरेटिकल नॉलेज है और जो बिहेवियरल एस्पेक्ट है उसके बीच के अंतर को ये कम कर भी करता है। और स्टूडेंट्स के साथ साथ टीचर अपने टीचिंग लर्निंग स्टाइल्स को भी और इनोवेटिव बना सकते हैं इसके थ्रू। ये तो रही इसकी एडवांटेज। यदि हम बात करें इसमें क्या-क्या लिमिटेशंस हैं, कमियां क्या हैं इसके बावजूद भी, तो सबसे पहली इसमें जो लिमिटेशंस है, कमियां हैं, ये स्मॉल क्लासेस में इस मेथड का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये आपका क्लासरूम टीचिंग आपका thirty to thirty five minute का एक आपका आइडियल टीचिंग प्लान है। तो इसमें हम जनरलाइज़ करने के लिए हमें कैसे, हमें अपनी कमियों का पता लगाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हमें फीडबैक, वो रिस्पॉन्स, वो चीज़ें चाहिए। तो जब तक आपका वो कम्युनिकेशन नहीं होगा तब तक आपको ये इसमें अपनी कमियों के बारे में पता नहीं लगा सकते। इसलिए छोटी कक्षाओं में इस मेथड का प्रयोग नहीं है, क्योंकि उस टीचिंग में आपको रिस्पॉन्स वहाँ नहीं मिल पाएगा। तो रही बात दूसरी, इसमें जो आपके पार्टिसिपेंट हैं वहाँ के में आपके स्टूडेंट्स पार्टिसिपेंट के रूप भूमिका में एक्टिव रहते हैं। तो सबसे कम बड़ी कमी ये है कि वो एक्चुअल रिस्पांस जो स्टूडेंट क्लासरूम में जो आपके रिस्पांस देंगे वैसी रिस्पांस नहीं दे पाते हैं, क्योंकि वो ही आपके प्यूपिल टीचर ही आपके स्टूडेंट्स होते हैं। और जो प्यूपिल टीचर है अपने साथी के बीच में एक तरीके का जो बेहतर तरीके का कॉन्फिडेंस है उसको नहीं बढ़ा पाते हैं, क्योंकि उस तरीके का रिस्पांस हमें देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, अब बात करते हैं ट्रेंड टीचर्स की। तो यहाँ पे ट्रेंड टीचर्स की सबसे बड़ी नीड होती है कि जो आपको जस्टिफाई कर सके, आपकी कमियों को का पता लगा पाए। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक ड्रॉबैक भी देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स में भी एक तरीके का ये फेज है, आपका सीक्वेंस है माइक्रो टीचिंग, Simulated Teaching, तो इस पर स्टूडेंट्स उतना काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये Simulated Teaching पर जो सीखने की जो गंभीरता है यहाँ पर स्टूडेंट का कम देखने को मिलता है। तो ये भी कहीं ना कहीं इसकी एक ड्रॉबैक देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आपका फिर भी इसकी लिमिटेशंस जो है इतनी होने के बावजूद भी ये Simulated Teaching आपका एक बेस्ट वे मेथड है, क्योंकि इसके थ्रू ही हम एक्चुअल टीचिंग के दौरान हम वो जान पाते हैं कि किस तरीके से हमें अपने टीचिंग प्लान को हमें पूरा प्रेजेंटेशन देना है, कैसे हमें कौन किस समय हमें कौन से मेथड से पढ़ाना है, क्या टीएलएम में कौन से मेथड्स को हम चेंज कर सकते हैं, क्या स्ट्रेटजी बना सकते हैं, टीएलएम को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे क्वेश्चंस पूछेंगे बच्चों से, तो हमारा बिहेवियर कैसे होगा, हमें कैसे डिक्टेट करना है, कैसे हमें एक्सपेरिमेंट दिखाने हैं बच्चों को, रियल ऑब्जेक्ट को किस तरीके से हमें दिखाना है, हमें क्लासरूम में एक्सेप्शनल चिल्ड्रंस पे कैसे काम करनी है। ढेर सारे बहुत से क्वेश्चंस हैं जिसके थ्रू इसके अंतर्गत हम काम करके हम अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। तो आज के इस लेक्चर में आपने Simulated Teaching के बारे में जाना और आपको इसी के कॉन्सेप्ट एंड प्रोसेस में आपको होमवर्क में आपको कंप्लीट करना है क्वेश्चंस को। नेक्स्ट लेक्चर पे हम लोग मिलेंगे आपको फ्लैंडर्स इंटरेक्शन एनालिसिस में, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपका। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Okay, thank you class.